नमस्कार किसान मित्रों, MJ Farming Vlog में आपका स्वागत है। तो किसान मित्रों, हम आपको एक गेंदे की प्रॉब्लम दिखाते हैं। गेंदे में कौन से कौन से फंगस का अटैक रहता है, बैक्टीरियल ब्लाइट किसको कहते हैं और इसको कंट्रोल कैसे करें हम, उसके बारे में पूरे वीडियो जानेंगे। अगर आप हमारे वीडियो में नए हैं, हमारे चैनल पे नए आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि आपको नई नई इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी गेंदे के बारे में और भी फार्मिंग के बारे में। तो किसान मित्रों, वीडियो शुरू करते हैं हम। ये देखो, पहले हमारे यहाँ पे ये देखो बहुत ही बढ़िया तरीके से फ्लावरिंग लग गया है। यहाँ पे हमारे बढ़िया तरीके से स्प्रे शुरू है। देखो बढ़िया तरीके से फ्लावरिंग लगा है। अभी तो हमने इसके दूसरी हार्वेस्टिंग कर दी है। दूसरी हार्वेस्टिंग में 450 किलो माल हमारा निकला है। और अब दीपावली बहुत ही नज़दीक है, करीबन 9 या 10 दिन हो गए दीपावली के, और हम दीपावली में हम हार्वेस्टिंग करेंगे दीपावली के 2 दिन पहले। उसके लिए सब तैयारी हमारी शुरू है। और हाँ दोस्तों, हमारे यहाँ पे बारिश की वजह से और बहुत ही ज़्यादा हवा की वजह से पौधे की ब्रांचेस गिर गई थी और पौधे भी कई सारे गिर गए, तो हमने खड़े कर दिए हैं। और हम आपको दिखा देते हैं कि बैक्टीरियल डिसीज़ कैसे को कहते हैं। तो आप इस पौधे के पत्ते पर देखें, आपको दिखाई दे रहा होगा कि ऐसे बादामी कलर के धब्बे हुए आपको दिखाई दे रहे होंगे। ये बादामी जो धब्बे हैं ये बहुत सारे पत्ते पे हुए हैं। ये हम, हम मैं आपको दिखाता हूँ दूसरी, ये देखो, ये बादामी कलर के धब्बे जो रहते हैं पत्ते पर, वो बैक्टीरियल डिसीज़ की वजह से होते हैं। उसको कहते हैं ब्लाइट, ब्लाइट उसको कहते हैं बैक्टीरियल ब्लाइट। और बैक्टीरियल ब्लाइट को कंट्रोल करने के लिए हमने आज यूज़ किया है टेप्रोसाइक्लिन। टेप्रोसाइक्लिन और उसके साथ हमने डाला है Netivo fungicide.
Netivo fungicide और टेप्रोसाइक्लिन का कॉम्बिनेशन हमने किया है। Netivo fungicide हमने डाला है 20 लीटर पानी में 10 ग्राम और टेप्रोसाइक्लिन हमने यूज़ किया है 20 लीटर पानी में एक उसकी जो 6 ग्राम की पैकेट आती है उनमें से 2 हमने पंप किए हैं। करीबन 3 ग्राम एक पंप, पंप में हमने यूज़ किया है। और बैक्टीरियल डिसीज़ को कंट्रोल करने के लिए टेप्रोसाइक्लिन ही बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देती है। तो आप दूसरी मार्केट में जो भी दवाइयाँ आती है उस पर ज़्यादा भरोसा मत कीजिएगा, कोई भी अच्छा सा फंगीसाइड ले लीजिएगा और उसके साथ टेप्रोसाइक्लिन मिलाकर आप स्प्रे कर दीजिएगा तो बहुत ही बढ़िया से बढ़िया रिजल्ट आपको बैक्टीरियल डिसीज़ पे मिलेंगे या ब्लाइट पे मिलेंगे। तो हाँ दोस्तों, आपको पता चल गया होगा बैक्टीरियल डिसीज़ कैसे कंट्रोल की जाती है और ब्लाइट कैसे कंट्रोल की जाती है। तो आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको नई नई वीडियो और इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। Thank you.